अब परसों ही बारात आ रही, कल का दिन बीच है और आज है, परसों तो काम हो ही जाएगा, क्या करें? बोले तत्काल पत्र लिखो। और एक महत्वपूर्ण ब्राह्मण को जिस पर विश्वास था कि ये किसी से बताएगा नहीं, उस पत्र को लिख करके ब्राह्मण को दे दिया। 7 श्लोकों में पत्र लिखा और ब्राह्मण के हाथ थमा दिया कि गुप्त रूप से जाकर के प्रभु के पास तत्काल तुमसे जितनी तेजी से जाते बने उतनी तेजी से जाना, क्योंकि 2 ही दिन है, केवल समय है। ऐसा कहा। परंपरा के अनुसार कन्या पहले गौरी पूजन के लिए जाती है। मैं भी आपको वहीं मिलूंगी मंदिर में, यदि आप समय पर नहीं पहुंचे तो भले ही साथ में जन्म लेना पड़े, किंतु विवाह करूंगी तो आपसे ही वरना और किसी से नहीं।
करूंगी,
भगवान बोले, पत्र को जब सुन लिया भगवान ने तो कहा, जैसी रुक्मणी की दशा है ना कि वो हमारे लिए तड़प रही है, अरे वही दशा हमारी है कि हम भी रुक्मणी के लिए तड़प रहे हैं। सारथी को बुलाया कि विलंब नहीं करना है, 2 ही दिन है। और द्वारका कहाँ है? गुजरातपुरी में। और कुंडनपुर कहाँ है कि 4 दिन भी अगर चला जाए अपने रथ से सबसे तेज घोड़ों के साथ तो भी समय पे नहीं पहुंचा जा सकता। जो अपने घुड़साल में जो सबसे तेज दौड़ने वाले हों उनको जोत करके लाओ। तो दारुक 4 घोड़ों को लेकर के जोत करके आ गया। उन चारों घोड़ों के नाम सुनो। एक घोड़ा सेब नाम का था, दूसरे का नाम सुग्रीव, तीसरा मेघपुष्प और चौथा बलाहक। जोत करके दारुक रथ ले आया। रथ ला करके
तेरी अखियां बनो तेरी अखियां। तेरा काजल है हजारी, बनो तेरा काजल है हजारी, बनो तेरी अखियां सुरमेदारी, बनो तेरी बनो तेरे कंगन लाख तेरे बनो तेरे कंगन लाख तेरे बनो तेरे कंगन।
Rukmini ji का हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ करके इधर उधर घुमाया, सब देखते ही रह गए। भगवान दौड़ करके आ रहे हैं, जनता के बीच में से कोई समझ ही ना पायो कि का है रहे हुए। कन्हैया दौड़ते हुए आए, दौड़ करके तत्काल रुक्मणी, अरे रास्ता दे दो भाई, सब जहां के कहाँ बैठे हो।
रास्ता छोड़ दो, रास्ता दे दो।
तत्काल हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ करके इधर उधर घुमाया और तत्काल ले
ले गयो ले गयो ले गयो ले रुक्मणी के कन्हैया भगाए गयो रे। ले गयो ले गयो ले गयो रे रुक्मणी के कन्हैया भगाए गयो रे। रुक्मणी के कन्हैया।
दैया मेरी तो नाकई कट गई, अरे हाय दैया मेरी तो नाकई कट गई, ले गयो। बताओ इतनी जनता बैठी रही हो, मेरी लड़की की कोनो रक्षा भी ना कर पायो। अरे कोई तो पकड़ के राख ले तो इज्जत तो गई। रोने लगे कि अब हम जिंदा नहीं बचेंगे। अपनी तलवार निकाली, अपनी गर्दन काटने लगे कि अब दूल्हा बिना बहू के अगर घर लौटेगा तो दुनिया को का मुंह दिखाएगा। तो अब जैसे ही तलवार निकाली के मैं तो आत्महत्या करके, शिशुपाल बोला मर जाऊंगा, तो उसके मित्र जरासंध ने समझाया कि अरे महाराज, हमने तो पहले ही कहा था कि देखो कन्हैया आ गया है, सावधान रहना, लेकिन सभी लोग इतनी भीड़ होवे के बाद भी चूक है गई और कन्हैया लेके भाग गयो। कोई बात नहीं, अब मरबे की बात नहीं। अरे तुम तो एक घटना में, इतनी सी घटना में रो रहे हो। अरे हमें तो देखो 17 बार हम कन्हैया से युद्ध में पराजित हुए हैं तो भी हम तुम्हारे सामने बैठे हैं। अब शिशुपाल मन ही मन सोचता है कि यहाँ तो हमसे भी बड़े बड़े बेशर्म बैठे हैं, जो 17-17 बार हारने के बाद भी अभी बैठे हैं, जिंदा है।
आज दूल्हा बने नंदलाल की जोड़ी का जवाब, आज दूल्हा बने नंदलाल की जोड़ी का जवाब नहीं।
ताली सेवा करते चलो, तालियां बजाओ।
नंदलाल जोड़ी का जवाब नहीं। रुक्मणी मेरी महलों वाली, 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 भाई चरण नंदलाल जोड़ी का जवाब। कर सुंदर हार बनाया, बागों से कलियां चुन चुन कर सुंदर हार बनाया, बागों से कलियां चुन चुन कर सुंदर हार बनाया। रही सला।
हुई और रानी की मृत्यु हुई तो बैकुंठ में जो उनने दान किया था, धन पैसा सोना चांदी हीरा मोती जवाहरात, उनके ढेरों पे इनको बिठाल दिया गया। जो चीज हम यहाँ दान करते हैं वो ही वहां मिलती है, ध्यान रखना। जब इनको 1 से 15 दिन बैठे हो गया, बोले हमने तो सुना था कि स्वर्ग में जो कुछ भी मन की इच्छा करो सब प्राप्त होता है, यहाँ तो हमें 15 दिन आए हो गया भूखे मर रहे, ना किसी ने पानी के लिए अब तक कोई पूछने आया, ना भोजन दान किया। भगवान को बुलाया, पार्षदों से कहा जरा प्रभु से कहो मुझे बातचीत करना है। भगवान आए, बोले क्या बात है? बोले महाराज कैसा स्वर्ग है तुम्हारा, अरे हमें आए इतने दिन बीत गए, काऊ ने अब तक भोजन ना दियो पानी ना दियो। भगवान बोले क्या तुम किसी को भोजन और पानी करा के आए हो? अगर भोजन पानी करा के आते तो तुम्हें यहाँ भोजन पानी मिलता, अगर वस्त्र दान किया होता तो यहाँ वस्त्र मिलता। अगर तुमने जो दान किया है उस दान पे तुम्हें बिठा तो दिया है, अब इसका आनंद लो। बड़ा पछतावा हुआ, अरे ये क्या गजब हो गया, हमें तो ये मालूम ही नहीं था। तृप्त हो गए, उतने दिन की भूख प्यास उनकी बुझ गई, चली गई। अब पछताने लगे, अब क्या करें? तो भगवान से प्रार्थना करी कि महाराज हमें कुछ दिन के लिए पृथ्वी पर आप भेजो, वहां जाकर के हम सिवाय भोजन और अन्न के कुछ दान नहीं करेंगे, ताकि यहाँ आकर के हमारे भोजन और पानी की व्यवस्था हो जाए।
पे 15 दिन के लिए भादों के महीने में कि 15 दिन कर्ण आए और आकर के गौओं को, ब्राह्मणों को, अतिथियों को, सबको, केवल अपन पितरों को पानी देते हैं कि नहीं, पितरों को भोजन देते हैं 15 दिन। तो ये इसीलिए कर्ण 15 दिन के लिए आए थे ताकि वहां हमारी भोजन की व्यवस्था हो सके। वो 15 दिन आकर के खूब उन्होंने दान पुण्य किया, केवल भोजन का, धन पैसों का नहीं, पानी का। जब यहां से चले गए, उसी पितर पक्ष को कर्ण दिन कहते हैं, जो हर साल आते हैं कुंवर में। यहां से जाने के बाद तब उनके भोजन की व्यवस्था बनी। ये कथा बताने का तात्पर्य ये है कि जो भोजन के लिए दान देगा ना, तुमसे कोई ये नहीं कहता एक कट्टा चावल ले आओ तुम्हारी गुंजाइश नहीं है। तुमसे कोई ये नहीं कहता कि एक टीन तेल ले आओ तुम्हारी गुंजाइश नहीं है। अगर आधा किलो, पाव भर, 1 किलो, जिससे जो बनेगा, यहाँ हजारों लोग खड़े हैं, अगर थोड़ा थोड़ा भी देंगे तो बताओ ये दान हम नहीं ले जाएंगे। ये बार बार बता रहे हैं और फिर कान खोल के सुन लो, मेरी कोई दक्षिणा नहीं, कानपुर भर में नहीं, मैं जमाने में कहीं भी भागवत करने जाता हूं तो बिना दक्षिणा के जाता हूं।
बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया।
लेकिन।
मजा आया भागवत में? क्यों भागवत में मजा आया था? हाँ।